हाई फ्रेंट्स मैं नीता आज मैं आपको रतानी चारें देंगे देही बैगन की सब्जी यह कैसे बनाए जाती हो ती सिंपल और साधारन हैं समागरी चाहिए एक बड़ा बैगन दो हरी मिर्च आधी कटोरी दही बेश कड़ी पत्ता धनिया पत्ती एक चमच एक चमच कसूर एक बड़ा चमच एक चमच लसुन नमक स्वादनुसाय एक चमच अध्रब और तेल तलनी के लिए रिफाइन सबसे पहले बैंगम में हल्दी और नमक मिलाके उसे मिलाना है बैंगन को रिफाइन तेल में तलना है जिखब बैंगन को रिफाइन तेल तेल में है जब बैगन फ्राइ हो जाए तो से निकाला है इसके बाद दूसरा फ्राइंग पेंट चड़ाना है फ्राइंग पेंट चड़ाना उसमें सर्षो का तेल डाले एक बड़ा चमच पिर चपॉरन डाले उसके बाद आदी चुटी चमच रसून एक चमच अगरें 20 कड़ी बत्ता एक पिर एक चमच कसमेरी लाल मेच पिर एक चमच चिनी नमक स्वादा नुसार प्रचत प्रचत की ठोड़ी देडर चलाना है वत्ता की डूर्ट्ट्ट्रीन भाद न मेंच पर्राइड उस्ताड़ी नमक स्वादा नुसर। तो उसके बाद फिर हम पानी डालेंगे आधा ग्लास फिर उसमें बैंगन डालेंगे उसके बाद कसूरी मेथी, धनिया पत्ती, गरम मसाला सुरी को डालके थोड़ी दिर चलाना है उसके बाद हम उसमें अधरक और हरी मेर्स डालेंगे और गैस आफ कर देंगे सब्जी को ठंडा होने दे उसके बाद हम उसमें दही डालेंगे दही डालने के बाद हम उसे दो मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे उसके बाद सर्व करेंगे जर्प करने के लिए एक बाल में निकाल भी अधर दियुक्त और अधर करने के लिए एक बाल में निकालेंगे करेंगे प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब किजिए